हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है C pie में। आज शुरू करने जा रहे हैं एक बेहतरीन टॉपिक है CHEMICAL KINETICS। तो CHEMICAL KINETICS की बात करते हैं आज। आज से ये CHEMICAL KINETICS की पूरी सीरीज चलेगी और जो है पर डे एक एक दस दस मिनट का आपका लेक्चर मिलेगा, ठीक है। तो शुरू करते हैं। CHEMICAL KINETICS है क्या चीज़? तो देखिए, CHEMICAL KINETICS ना, CHEMICAL KINETICS है आपके ब्रांच ऑफ chemistry, chemistry की एक ब्रांच है जो डील करेगी रेट ऑफ chemical reaction, ठीक है। समझें कैसे? मान लीजिए, मान लीजिए एक कोई आर है रिएक्टेंट, वो प्रोडक्ट की तरफ जाना चाह रहा है। तो यहाँ पे ना तीन चीज़ें पूछी जाएंगी। पहला कि ये जो रिएक्टेंट है ये प्रोडक्ट की तरफ जाएगा या नहीं, यानी कि आपका जो है ना रिएक्शन, सुनना, reaction will, reaction will happen और नॉट, हैपन और नॉट, ठीक है। दूसरा जो क्वेश्चन बनेगा वो होगा एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन। किसका होगा बताओ? Extent of reaction, extent of reaction. तीसरा कि रेट ऑफ रिएक्शन, क्या होगा बताओ तीसरा? रेट ऑफ रिएक्शन। अब बात क्या है ना कि अगर आप रिएक्शन होगी या फिर नहीं होगी, अगर ये सब पूछना चाह रहे हैं तो इसका मतलब क्या होगा, आप थर्मोडायनेमिक की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं बताओ? थर्मो की बात कर रहे हैं, क्योंकि थर्मो बोलता है कि अगर डेल्टा जी की वैल्यू नेगेटिव रही तो ऐसे केस में क्या होगी, आपकी रिएक्शन फिजिबल होगी। आगे देखें, अगर आपके पास एक्सटेंट ऑफ रिएक्शन की बात की जाए तो कितने हद तक रिएक्शन जाएगी, तो तब आपका जो टॉपिक आता है ये होगा आपका इक्विलिब्रियम का। किसका होगा बताओ? इक्विलिब्रियम। क्यों होगा? क्योंकि मान लीजिए इक्विलिब्रियम में हम पढ़ते क्या है, ए प्लस अगर मैं बी करता हूँ, ये अगर सी प्लस डी देता है तो ऐसे केस में ये माना जाएगा कि ए और बी के जितने भी मोल्स हैं टोटली डिकम्पोज होके सी और डी नहीं बनाया है, ठीक है ना। और तीसरा है रेट ऑफ रिएक्शन, तब हम बात करते हैं किसकी बताओ, काइनेटिक्स की बात करते हैं, ठीक है ना, काइनेटिक्स की बात करते हैं। तो समझते हैं थोड़ा सा आगे की तरफ की चीज़ें।
कि बेसिकली तीन टाइप से रेट ऑफ रिएक्शन को या chemical reaction को पढ़ा जाता है, है ना। रेट ऑफ रिएक्शन या chemical reaction को तीन टाइप से पढ़ा जाता है। पहला होता है आपका फास्ट रिएक्शन, यानी कि रिएक्शन कितनी तेज होगी, है ना, कौन सी रिएक्शन फास्ट होती हैं। बिल्कुल आपने क्या किया कि जैसे एक रिएक्टेंट ले लिया, मान लीजिए आपने कोई रिएक्टेंट ले लिया, उसको बीकर में डाला, बीकर में डालते ही आपने कुछ एक कैटलिस्ट मिक्स किए तो वो सीधे उसने क्या बना दिया बताओ, प्रोडक्ट बना दिया, ठीक है। और इसको होने में बहुत मतलब बहुत कम टाइम लगेगा, है ना। दूसरी कौन सी रिएक्शन होती है बताओ, स्लो रिएक्शन होती है, जो कि क्या होती है बहुत टाइम के लिए। मान लीजिए एक रिएक्शन है Baylis Hillman reaction, Baylis Hillman reaction होती है एक, है ना, Baylis Hillman reaction. Baylis Hillman reaction को होने में ये कहा जाता है कि बहुत लॉन्ग टाइम लेता है। क्या लेता है बताओ, लॉन्ग टाइम लेता है, ठीक है। तो ये स्लो रिएक्शन हो गई। तीसरा हो गया मॉडरेटली, यानी कि जिनके बीच में क्या होगा ना कि मान लीजिए कि जैसे बहुत फास्ट भी ना हो और बहुत क्या ना हो बताओ, स्लो भी ना हो। तो आगे जानने, जानना है हमें कि बताइए रेट ऑफ रिएक्शन होती क्या है ना, उसको समझना है। देखिए अगर रेट की बात की जाए तो इसको हम ना एक दूसरी तरफ से भी लिख सकते हैं, वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन। क्या कर सकते हैं, वेलोसिटी ऑफ रिएक्शन, यानी कि जो रासायनिक अभिक्रिया होगी वो कितनी गति से जा रही है, ठीक है ना। तो ये होती है आपकी change in concentration, change in concentration है ना, change in concentration of any of the reactant. मान लो आपके पास ना आर है कोई, उससे प्रोडक्ट बन रहा है, तो ये जो प्रोडक्ट, ये कंसंट्रेशन, ये जो सॉरी जो रिएक्टेंट है, जो इसका कंसंट्रेशन होगा, ये टाइम के रेस्पेक्ट में कितना डिक्रीज हुआ, इसी को क्या बोलेंगे हम, रेट ऑफ रिएक्शन बोलेंगे। कैसे बोलेंगे, ध्यान दें। यानी कि मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि जो आप रेट बोलते हो, बेसिकली रेट होता है आपका, रेट होता है ना, जो रेट होता है वो होता है आपका change in, change in concentration. क्या होता है बताओ, चेंज इन कंसंट्रेशन अपॉन क्या हो जाता है बताओ, टाइम। यानी कि टाइम के रेस्पेक्ट में कंसंट्रेशन का चेंज होना, यानी कि चेंज की बात की जाए तो तब क्या बोलेंगे, डेल्टा सी अपॉन क्या हो जाएगा बताओ, टाइम भी चेंज होता होगा। तो ऐसे केस में अगर हम डेल्टा सी की बात करें तो जो कंसंट्रेशन होती है वो क्या होती है बताओ, मोल पर लीटर होती है। क्या होती है, मोल पर लीटर अपॉन क्या हो जाएगा बताओ, सेकेंड। यानी कि अगर इसकी यूनिट निकालने जाएँ, यूनिट निकालने जाएँ तो क्या हो जाएगी बताओ, मोल पर लीटर पर क्या हो जाएगा बताओ, सेकेंड हो जाएगा। जनरली किसी भी रिएक्शन की जो यूनिट होगी।
ठीक है, तो रेट ऑफ रिएक्शन को एक दो चीज़ों से और से भी बता सकते हैं कि दरअसल बात क्या है ना, डिक्रीज या फिर इंक्रीज, ठीक है। या तो देखो अगर हम बात कर रहे हैं किसकी, अगर मैं बात कर रहा हूँ किसी रिएक्टेंट की, है ना, रिएक्टेंट की, मान लीजिए रिएक्टेंट कोई आर है, ये प्रोडक्ट दे रहा है फिर से, है ना, तो टाइम के साथ इस रिएक्टेंट की जो कंसंट्रेशन होगी ना, कंसंट्रेशन वो क्या होगी, हमेशा डिक्रीज होगी। जबकि जो प्रोडक्ट होगा, है ना, प्रोडक्ट होगा उसकी जो कंसंट्रेशन रही होगी वो हमेशा क्या रहेगी बताओ, इंक्रीज होगी। ये क्या होगी, इंक्रीज होगी, है ना। लेकिन जब ये सब चीज़ हो रहा होगा उस टाइम पे कोई ना कोई टाइम तो चलेगा ही ना। अब जो टाइम चलेगा, मान लो टी जीरो पे कुछ कंसंट्रेशन रही थी, टी बराबर टी पे कुछ कंसंट्रेशन रही थी, यानी कि टी टू माइनस क्या बोल सकते हैं आप लोग, टी वन बोल सकते हैं, which is equal to delta T, ठीक है। देखिए अब दूसरा क्या है ना कि मान लीजिए आपके पास एवरेज रेट निकालना है, किसी भी रिएक्शन का एवरेज रेट निकालना है, तो हम क्या बोलेंगे बताओ, ये ना कंसंट्रेशन डिफरेंस और टाइम इंटरवल के जो जो रेशियो होता है उसको क्या बोला जाता है, एवरेज रेट बोला जाता है। यानी कि मैं यहाँ पे अगर ऐसा कुछ लिखूं तो अगर मैं बोलूं रेट एवरेज, है ना, एवरेज रेट अगर मैं बोलूं तो ये हो जाएगा आपका, ठीक है, डेल्टा सी, डेल्टा सी अपॉन क्या हो जाएगा, डेल्टा टी हो जाएगा, ठीक है ना। या फिर इसी को मैं क्या लिख सकता हूँ बताओ, D C upon D T बोलूँगा। अब क्यों बोलूँगा ऐसा, क्योंकि मेरे पास क्या रहा होगा बताओ कि अगर मैं टाइम, टाइम टी वन बराबर की बात करूं तो ऐसे केस में जो रिएक्टेंट होगा वो कितना आर वन रहा होगा, प्रोडक्ट कितना रहा होगा पी वन। लेकिन जब मैं टी टू में पहुंचा तो ऐसे केस में जो रिएक्टेंट होगा वो कितना हो जाएगा, आर टू हो जाएगा, और प्रोडक्ट क्या हो जाएगा, पी टू हो जाएगा, है ना, पी टू हो जाएगा, है ना। अब ऐसे केस में देखो अगर आप चाहो डेल्टा पी निकालना तो क्या हो जाएगा बताओ, डेल्टा पी निकालना क्या हो जाएगा, देखो ऐसे केस में ना जो डेल्टा पी होगा वो क्या हो जाएगा बताओ, अब डेल्टा पी हो जाएगा आपका P two minus P one. ऐसे ही डेल्टा आर क्या हो जाएगा आपका R two minus R one हो जाएगा, और डेल्टा जो है आपका क्या, डेल्टा टी होगा वो क्या हो जाएगा, T two minus T one हो जाएगा, ठीक है। जब हम ये सब चीज़ों की बात करेंगे तो हम इसी को क्या बोलेंगे बताओ, इंस्टेंटेनियस रिएक्शन। ये जो रिएक्शन होगी, मतलब जब आप ना डेल्टा लिख रहे हो कहीं पे, delta C upon delta T लिख रहे हो, ये तो हो गया आपका एवरेज की बात आ गई। लेकिन एक जब फास्ट कोई रिएक्शन हो रही होगी तो उसमें टी वन और टी टू के बीच में बहुत कम गैप रहेगा, तो ऐसे केस में आप क्या बोलोगे, डी सी अपॉन क्या हो जाएगा बताओ, डी टी हो जाएगा, ठीक है, ये है आपका इंस्टेंटेनियस रिएक्शन और एवरेज रिएक्शन। ठीक है, तो इसके आगे आपका जो होता है उसकी हम बात करते हैं। बेसिकली ना टाइम के साथ साथ डिसअपियरेंस और अपीयरेंस की बात होगी। मतलब मान लो यहाँ पे ना हम लोगों ने क्या ले रखा है, एक रिएक्टेंट ले रखा है, तो रिएक्टेंट डिसअपियर हो रहा होगा, प्रोडक्ट क्या हो रहा होगा बताओ, अपीयर हो रहा होगा। इसी से हम क्या निकाल सकते हैं बताओ, रेट ऑफ रिएक्शन को कैलकुलेट कर सकते हैं। तो इस वाले को मैं अगली सीरीज में स्टार्ट करूंगा, तब तक के लिए कल आपको अगली सीरीज मिल जाएगी। थैंक यू सो मच, तब तक के लिए बाय बाय।